गर्मी के दिनों में हम सोचते हैं कि फटाफट से आज हम सब्ज़ी बना लेंगे और किचन से बाहर आ जाएंगे। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ aloo soyabean ki sabji. तो यहाँ पे पंद्रह मिनट में ये सब्ज़ी बनके तैयार होने वाली है। तो यहाँ पे मैंने सोयाबीन को गर्म पानी यानी हल्के गर्म पानी में भिगा दिया है और इसे छोड़ देते हैं दस मिनट के लिए। और यहाँ पे मैंने लिया एक बड़ी प्याज, प्याज को इस तरह से स्लाइस में कट कर लिया है और मैंने एक या दो हरी मिर्च जितना आप तीखा रखते हैं उतना ले सकते हैं। और मैंने एक बर्तन में पानी ले लिया है। पानी जो है इसमें प्याज को हमें डिप करना है और इसे मैं दो, दो मिनट के लिए प्याज को ना भिगा के रखूँगी। और क्यों भिगा रही हूँ मैं प्याज को ये मैं आपको आगे बताऊँगी। और इसमें मैं डाल रही हूँ आधा छोटा चम्मच नमक। तो आप दो मिनट के लिए इस प्याज को पानी में ऐसे ही छोड़ दीजिए। बाकी का प्रोसेस आप जब तक करेंगे, तैयारी करेंगे ना, तब तक ये इसमें भीग चुकी होगी। तो इसको अभी हम साइड में रख देते हैं। और उसके बाद यहाँ पे मैंने लिया है दो आलू। आप आलू जितना आप चाहें ना उतना ले सकते हैं। छोटे पीसेस में मैंने कट कर लिया है। तो मिर्ची को भी मैंने साइड में ही रखा हुआ है। तो यहाँ पे ये देखिए प्याज को मैंने ना भिगा, जो भीग चुकी थी प्याज, तो इसको अच्छे से हाथों से मसल के इसको साफ पानी से धुल लेंगे। और यहाँ पे मैंने प्याज को निकाल लिया है धुल के। एक ग्राइंडिंग जार लेंगे, इसमें हम डाल देंगे प्याज को। तो अच्छे से हमें इसको ग्राइंड करना है। तो यहाँ पे मैं कुछ मसाले ऐड करने वाली हूँ। आपको इसमें लेना है आधा छोटी चम्मच यानी एक छोटा चम्मच, छोटे ही चम्मच है, इसमें मैंने ज़ीरा लिया है, हल्दी पाउडर लिया है और लाल मिर्च का पाउडर लिया है, एक हरी इलायची ली है, छोटा सा टुकड़ा मैंने आधा इंच से कम ही दालचीनी का लिया है और ये जावित्री मैंने लिया है, थोड़ा सा लिया बिल्कुल एक टुकड़ी। और यहाँ पे मैं एक छोटा चम्मच डाल रही हूँ चिकन या मीट मसाला मैंने लिया है, आप गरम मसाला भी ले सकते हैं। और इसमें डाल रहे हैं नमक। तो मसाला हम एक ही बार तैयार करने वाले हैं। थोड़ा सा इसमें पानी डालेंगे और एक मैंने हरी मिर्च जो लाल हो जाती है ना, मैंने वही लिया ताकि कलर सब्ज़ी का अच्छा आए। तो यहाँ पे अब इसको क्या करेंगे, ग्राइंड कर लेंगे। आप देख सकते हैं ये जो मसाले का कलर है ना बहुत ही ज़्यादा प्यारा आता है। और आपको ना बार बार मसाले डालने की ज़रूरत नहीं, बस एक बार आप मसाला बना के तैयार कर लीजिए और फटाफट से आप अपनी सब्ज़ी में छौंक लगाइए और बना के तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये देख सकते हैं जो बढ़िया थी हमारी सोयाबीन वो अच्छे से फूल चुकी है। तो इसको हाथों से दबा के हमें निकाल लेना है। उसके बाद साफ पानी से अच्छे से हमें धुल के लेना है। तो सोयाबीन को ध्यान रहे अच्छे से धुल के लें। तो यहाँ पे छान के निकालने के बाद इसको पानी से मैंने साफ पानी से धुल लिया है, यहाँ पे ये देख सकते हैं। और इसके बाद ये आलू और सोयाबीन एक साथ मैंने रख लिया। और यहाँ पे आठ दस काली मिर्च है, हरी इलायची है, दालचीनी का टुकड़ा, आधा छोटे चम्मच ज़ीरा है। तो इन सारे को तेल में हम डाल देंगे, गरम तेल में। और उसके बाद इसमें जो आलू और सोयाबीन रखा हुआ था ना उसको भी डाल देंगे। दोनों को साथ में ही फ्राई कर लेंगे, क्योंकि मैंने जैसे बताया कि हमें फटाफट से ये सब्ज़ी बनानी है बहुत ही जल्दी और बहुत ही टेस्टी बनेगी। आपके घर अगर कोई गेस्ट भी आ जाते हैं अचानक ना, तो भी आप ये सब्ज़ी बना के तैयार कर सकते हैं, बहुत ही जल्दी बनती है। तो ये पूड़ी के साथ या राइस के साथ, सभी के साथ बहुत अच्छी लगती है। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने आलू और सोयाबीन को फ्राई कर लिया है।
वापस से उसी कुकर में हम थोड़ा सा तेल और ऐड करेंगे और इसमें जो हमने मसाला बना के रखा हुआ था ना, क्योंकि इसमें प्याज जो पिसी हुई हमने डाली है ना, कच्ची प्याज डाली ना, थोड़ा मसाले में भूनने में टाइम लगता था ना, तो मैंने इसी वजह से प्याज को पानी में डिप करके यानी भिगा के रखा हुआ था नमक वाले पानी में, ताकि जो मसाला भूनने का जो प्रोसेस होता है ना वो थोड़ा कम हो जाएगा और जो मसाला हमारा वो बहुत ही जल्दी भून के तैयार हो जाएगा। क्योंकि कच्ची प्याज जब हम लेते हैं ना तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है मसा, मसाला भूनने में। तो ये चीज़ जो है ना आपको बहुत ही आपका टाइम बचा देगी। तो यहाँ पे ये देख सकते हैं और मसाला भी हमारा भून चुका है क्योंकि हमने एक ही बार सारा कुछ डाल दिया था, कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है। तो आप तीन से चार मिनट मीडियम फ्लेम पे मसाले को भून लीजिए और उसके बाद इसमें जो aloo soyabean हमने फ्राई करके रखा हुआ था इसको भी इसमें ऐड कर देंगे। और हाँ, मैंने इसमें टमाटर का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं किया है और एक छोटा चम्मच मैं डाल रही हूँ इसमें देसी घी। अगर आप पसंद करते हैं तो डाल सकते हैं, वरना इसे स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक मिनट मैंने मसाले के साथ सोयाबीन को यानी सब्जियों को चला लिया है। अब इसमें पानी आप अपने हिसाब से जितना ग्रेवी रखना चाहें ना उतना रख सकते हैं। तो यहाँ पे मैं एक गिलास या डेढ़ गिलास जितना पानी मुझे चाहिए मैं उतना रख देती हूँ। तो यहाँ पे मैंने पानी डाल दिया है। एक गिलास से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने रखा है क्योंकि ये पकने के बाद जब ग्रेवी थोड़ा सा ठंडी होती है ना तब ये थिक हो जाती है। तो यहाँ पे थोड़ा सा नमक मुझे कम लग रहा था तो मैंने सिर्फ नमक इसमें ऐड किया, बाकी कुछ भी नहीं ऐड किया मैंने। अब ये सिंपल से बस एक प्रेशर आने के बाद मैंने कुकर आप देख सकते हैं मैंने खोल दिया है। और आप सब्ज़ी का कलर देख सकते हैं कितना प्यारा सा आया है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये सब्ज़ी बन के तैयार होती है। तो यहाँ पे एक प्रेशर आने तक मैंने पका लिया है। आप देख सकते हैं इस सब्ज़ी का कलर, अभी ग्रेवी आपको थोड़ा पतली लग रही है ना, जब ये ठंडी हो जाएगी ना तो थोड़ा सा ये ठीक हो जाएगी। तो ये हमारी झटपट से aloo soyabean की सब्ज़ी बन के तैयार है और खाने में बहुत ही बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप इसे झटपट बना सकते हैं, आप इसे चाहे पूड़ी से या फिर राइस के साथ इसे सर्व करें, बहुत ही मज़े की लगती है। है ना कमाल की ये रेसिपी, बहुत ही जल्दी बन जाती है। आप इसे ज़रूर एक बार ट्राई करिएगा, सबको बहुत पसंद आएगी और आपको भी बहुत आराम मिलेगा, जल्दी बन जाएगी ना। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा।